Students, take out your English notebook. Write heading, fill in the blanks in, on, under. Write this question students. बच्चों अपने इंग्लिश की नोटबुक निकालिए और उसमें हेडिंग दीजिए fill in the blanks in on under और ये सारे क्वेश्चंस को आप पहले कॉपी कर लीजिए। क्लियर? ओके बच्चों यहाँ पर देखिए बॉल किसके ऊपर है? इस बॉक्स के ऊपर है बॉल। देखिए अच्छे से किसके ऊपर है बॉल? बॉक्स के ऊपर है। और कोई भी चीज़ अगर ऊपर हो तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं बच्चों? Correct, O N on use करते हैं। चलिए एक बार मैं आपको फिर से बता देती हूँ इन का यूज़ करते हैं, ऑन का यूज़ करते हैं और अंडर का यूज़ करते हैं। अगर मैंने इस पेंसिल को इस बॉक्स के अंदर रखा तो हम इसके लिए I N इन को यूज़ करेंगे। क्लियर? ओके। और अगर इस पेन को मैंने बॉक्स के ऊपर रखा, ठीक है, बॉक्स के ऊपर रखा तो ओ एन ऑन को यूज़ करेंगे। और अगर मैंने इसे बॉक्स के नीचे रखा तो U N D E R under को यूज़ करेंगे। ठीक है, यानी कि अंदर जब हम कोई भी सामान रखते हैं तो I N इन को यूज़ करते हैं, ऊपर रखते हैं तो ओ एन ऑन को यूज़ करते हैं और नीचे रखते हैं तो U N D E R under को यूज़ करते हैं। आप देख सकते हो पहले वाले पिक्चर में ये जो बॉल है इस बॉक्स के ऊपर है, तो इसलिए मैं क्या यूज़ कर रही हूँ, ओ एन ऑन यूज़ कर रही हूँ। क्लियर? ओके। बॉल कहाँ पर है अभी? इस टेबल के नीचे है, तो टेबल के नीचे है तो नीचे की चीज़ों के लिए क्या यूज़ करते हैं हम? U N D E R under. क्या यूज़ करते हैं बच्चों? U N D E R under. ये पेंसिल कहाँ पर है बच्चों? ग्लास के अंदर है। और अंदर की चीज़ों के लिए क्या यूज़ करते हैं हम बच्चों? बोलो, I N in use करते हैं। क्लियर? ओके। ये बाकी के क्वेश्चंस आप कॉपी करिए पहले। ओके, देखिए स्टूडेंट्स, ये लड़की कहाँ खड़ी है? पेड़ के नीचे खड़ी है। नीचे की चीज़ों के लिए क्या यूज़ करते हैं हम लोग? अंडर। तो लिखिए यहाँ पर U N D E R under. Clear? Okay. ये फ्लावर कहाँ पर है? पॉट के अंदर है। और अंदर की चीज़ों के लिए क्या यूज़ करते हैं हम? I N in use करते हैं। ठीक है। ये एप्पल कहाँ पर है? टेबल के ऊपर है। और ऊपर की चीज़ों के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? ओ एन ऑन यूज़ करते हैं। क्लियर बच्चों, कितना सिंपल था। आपको सिर्फ तीन चीज़ें अच्छे से याद रखनी है। अगर कोई चीज़ अंदर होगी, जैसे कि ये पेंसिल ग्लास के अंदर है, ये फ्लावर पॉट के अंदर है। तो अंदर की चीज़ों के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? I N इन को यूज़ करते हैं। क्लियर बच्चों? ओके। और कोई भी चीज़ अगर ऊपर होगी तो उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? ओ एन ऑन को यूज़ करते हैं। देख सकते हो आप, बॉल बॉक्स के ऊपर है। यहाँ पर एप्पल टेबल के ऊपर है और ऊपर की चीज़ों के लिए मैंने क्या यूज़ किया है? ओ एन ऑन यूज़ किया है बच्चों। क्लियर? ओके। और जब कोई चीज़ नीचे होती है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? U N D E R under use करते हैं। आप यहाँ पर देखिए बॉल कहाँ पर है? टेबल के नीचे। इस पिक्चर में देखिए और लड़की कहाँ पर है? ट्री के नीचे। और नीचे की चीज़ों के लिए हम क्या यूज़ करते हैं? रिपीट करो बच्चों, U N D E R under को यूज़ करते हैं। बच्चों आप इन सारे क्वेश्चंस को टू टाइम्स अपने नोटबुक में कंप्लीट करिएगा। ये आपका होमवर्क है। क्लियर? ओके।